नवस्कार मैं हूनी लू तो जैसे की आशंका जताई जा रही थी कि एरान अब खुल कर फ्रंट फुट पर खेलेगा हुआ भी कुछ ऐसा ही कल करीब साड़े साथ बजे अगर भारते समय अनुसार बात की जाए तो दस बजे के आसपास एरान ने जबर्दस्त कह सकते हैं मिसाइल दागे इसराहिल पर हलाकि कितने कितने नुकसान इसराहिल को हुआ है कितने मिसाइल अंदर तक पहुँची है ये तो अभी आंकलन नहीं हो पाया है लेकिन कहा जा रहा है किसे इसरेल को बहुत ज़ादा नुकसान हुआ है और सबसे बड़ी बात ये है कि अब इरान वर्सेज इसरेल ये युद्ध हो गया है यानि अब आमने सामने की लड़ाई शुरू हो गई है और इसे एक बड़े वर के रूप में देखा जा रहा है खास तोर पर अगर इरान की बात की जाए तो इसने साफ तोर से एलान कर दिया है ये तो पहली खेप है आगे देखी क्या होता है इसी पर बाच्चित करने के लिए मैंक मेरे साथ जुड़ गए है मैंक सबसे बड़ी बात है ये पहली खे इस पूरे वार का सुरूप बदल के रख दिया है और हम आपको सबसे पहले ये बताते हैं मुद्दे की बात करते हैं जो सब लोग जानना भी चाहते हैं कि आखिर इस हमले से इसरेल में कितना नुकसान हुआ है इसको लेके देखिए अभी कोई पुक्ता जानकारी सामने नही पर इसमें से 90% मिजाइल्स ये इरान दावा कर रहा है कि 90% मिजाइल्स जो है वो सही टार्गेट पे सही ठिकानों पर गिरी हैं और इरान का दावा है कि उसने इसरेल के करीब 20 F-35 प्लेंस को तबाह कर दिया है ये बहुत बड़ी बात है इसे हमले लगातार इस्रेल की तरफ से हो रहे की जाए हो हमास हो उती हो इस Müllang और इसी का एक बड़ी इसरेल इन यो दावे अब देखिए गौर करने वाली बात यह है कि जो यह मिजाइल्स गिरे, यह मिजाइल्स एक निवाटीम एःबेस है इसरेल का बताया जाता है कि इस निवाटीम एःबेस से ही जो F-35 प्लेंस फ्लाइ करके जो लिबनन में अटाक होते थे या जो गाजा में अटाक हुए यह इसी नेवर्टीम एर्बेस से ही फ्लाई कर रहे थे जो हमले नसरलबा के ऊपर किये गए और जिसमें नसरललबा की मौत होई इसको उस मिश्चन को शुरुआत इसी एर्बेस से किया गया था इसीलिए इरान ने इस नेवर्टीम एर्बेस को टारगेट किया है और ऐसा बताया जाता है जो इरान का कहना है कि ये हमला बिर्कुल सफल रहा है, मिजाइल एयर बेस पे गिरी और करीब 20 F-35 प्लेंस तबाह हो गए है, ये इरान का दावा है। अब इरान कहरा है कि हमने तबाही कहिए, भरे इसराइल इसे माने या फिर ना माने, अभी तो ये शुरुबात है, दूसरी खेप अब ड्रोन की बात हो रही है, उस ड्रोन की जिसको की रूस को भी इरान ने दिया था और अब कहरे हैं कि रूस से एक बड़ा हमला हो सकता है, तो इरान की अगली स्टेटेजी जो जानकार है, जो डिफेंस एक्सपोर्ट है हो बता रहे हैं कि हूँ सकता है कि एक बड़ा हमला ड्रोन से, देखे पहली बात यह है कि यह जो कल मिजाइल फायर की गई, मैं आपको बताता हूँ यह इरान की ऐसा सोशल मीडिया पे चर्च करीब इरान से इस्रेइल को ट्रैवल करने में करीब 2,800-2,000 किलोमीटर का डिस्टेंस यह मिजाइल ने ट्रैवल किया, यह हाइपरसोनिक मिजाइल है, जो कि आवास से 15 गुना ज्यादा स्पीड से फ्लाइब कर सकती है, और अपने साथ बड़ी मात्रा में वह वार हैट्स भी लेके जा सकती है, तो यह देखिए, बेहत खतरनाक मिजाइल है, और एक साथ इतनी बड़ी संख्या में, जो आप कहना चाह रही है, इतनी सारी मिजाइल एक साथ फायर होती है, जो करीब 2,000 किलोमीटर को ट्रैवल करती है, इस्रेयल के अंदर आती है, आप देखिए कि रेट सी में हो या भूमत दिसागर में हो, बड़े सारे एरक्राफ्ट केरियर्स खड़े हुए हैं, एंटी मिजाइल सिस्टम अमेरिका ने लगाए हुए है, तो अब इस तरह की भी चर्चा है कि हो सकता है कि इरान की तरफ से और ज्यादा मिजाइल फायर की गई थी, और अमेरिका की तरफ से कुछ मिजाइल सिस्टम ने उसको हवा में तबाह भी किया हो, लेकिन इन सब के बावजूद जो तस्वीरे इसरेल से आई हैं, अभी देखिए हम अगर हम इरान के दावे को अलग भी रखें, और यह कहें कि पता पूरी तरह से सही नहीं है, अगर यह मान ले, तो भी उसके बावजूद यह तस्वीरे जो इसरेल से आई हैं, आप देखिए वहाँ पर तस्वीरे आई हैं, कुछ रिस्टोरेंट्स हैं, जिनके कांच तूटे हुए हैं, एक स्कूल के उपर, जो कल तस्वीरे आई, उसमें हमने देखा, आरें डोम इंटरसेप पैनिक का माहौल है, लोग कई जगों से दूसरी जगा पर जा रहे हैं, लोगों को कह दिया गया है, कि आप बॉम शेल्डर में तुरंट भाग कर जाएं, जैसे ही, पूरी राद जो है, इसरेल के उत्तरी इसरेल और मध्ध इसरेल का जो हिस्ता है, वहाँ पर जो लोग है, सिटिजन है, उनकी पूरी राद बंकस में बीती है, और काफी सारी मिजाइल जो तस्वीरे आई, जिसका हम जिकर कर रहे थे, कि रेस्टोरेंट में तबाही हुई है, एक बताया जाता है, कि स्कूल के पास एक मिजाइल गिरी, यह तस्वीरे आ रही है, मतलब यह ऐसा नही सिस्टम के लिए एक दो दिन में साफ साफ पता चलेगा कि कितनी तबाही हुई, लेकिन यह निश्चित तौर पे है कि अब जो है, यह आईरन डॉम सिस्टम देखिए, एक साथ जब 180 या 200 मिजाइल होती है, कल देखिए जो तस्वीरे आ रही थी, आप इस्रेल के आस्मान क बिल्कुल, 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 एक साथ कई मिजाइल वहाँ पर गिर रहे थे, तो पूरा इलाका, तो मयंग सवाल यही है, कि यह देखिए, यह तो शुरुआ आते हलाकि इस्रेल ने कहा है, कि अब इसका हमने प्लान पहले से तयार कर रखा था, हमें पता था कि अब इसके बाद नसरुल्ला मारा गया, अब इरान के सामने कोई आप्शन नहीं था, यानि इसराइल भी पूरी तरह से तयार है, कि इसका जवाब दिया जाए, और इरान भी पूरी तरह से तयार है, क्योंकि पहुत दिनों से, जिस तरह से हन्या की मौत हो, इसके बाद से जो मैं समझ पा रहा हूं, कि देखिए, पहले हनिया को एसासिनेट किया गया, उसके बाद नसरल्ला की मौत होती है, उसके बाद IDF जो है वो लेबनन के अंदर तक घुज जाती है, ये एक ऐसा महौल बन गया था पिछले कुछ दिनों से, कि बस इस युद में मानों मौत ही नहीं दे पाएगा, और इरान के ऊपर दबाव था, पूरे इसलामिक कंट्री जो है, वहां से भी एमांग उठ रही थी, कि जवाब देना चाहिए, हिस्बुल्ला लगातार अपील कर रहा था, और नसरल्ला की मौत की बाद बहुत बड़े लोगों में गुसा भी थ इरान के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर था, और ऐसा लग रहा था मालनों की एक जो साइकलोजिकल वार होता है, उसमें इसरेल को अपर हैंड मिल रहा है, इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी था, इसलिए शायद कल ऐसा बताया जाता है कि इस हमले के कुछ वक्त पहल इसा बताया जाता है कि हमले के कुछ समय पहले इरान ने रूस को जानकारी दे दी थी कि हम बैलिस्टिक मिजाल से अटैक करने जा रहे हैं और यह भी जानकारी सामने आई है कि अमेरिका को इस बात की जानकारी हो गई थी कूफिया C.I.A. के जरिए कि आज की रात इरान जो थे इस पूरे मामले में क्योंकि यह बात साफ हो गई थी कि इरान अब चुपने ही बैठेगा और नस्रल्ला का बदला भी लिया जाएगा जैसा इरान कह रहे थे और हनिया का बदला भी लिया जाएगा वो तीन फ्रंट पर पहले से सामने से खेल रहा है सामने से बार कर रहा है हिजबुला हमास हुटी अब चौथा फ्रंट पर खुल गया है इरान का अब ऐसे में किस तरह की चुनौती इस्रेल के सामें भी है अब देखिए यह वार अब तक प्रॉक्सी वर्सेज इस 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 लेकिन अब इस वार ने इसरेल वर्सेज इरान का रूप ले लिया है देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि नितन याहू और इसरेल अब पलटवार करेंगे इसमें कोई दो राए नहीं है अब इसमें इसरेल का कहना ऐसा है कि जगा भी हम तै करेंगे और वक्त भी हम तै करे इरान भी इस बात के लिए तयार है, इरान भी इस बात को समझ रहा है, तयार है कि इस्रेली जो फोर्सेज है वो उस पर अटैक करेंगी, तो इरान की भी तयारी पूरी है, और साथ ही साथ देखिए, इरान अकेला नहीं खड़ा है, पीछे से रूस उसको बैक करने के लिए त पूरे इसराइल को लेकर मिडिल इस्ट में हाथ से बाद बाहर निकल चुकी है अब हिजबुल्ला के लडाई नहीं है या हमास तो अपने आप तो जमीन पर हड़ी सेना खड़ी होई अब अने वाले वक्त पहर पार बाद रहा है और अगर ऐसा होता है तो उसके परिणाम देखिए कल रात को हमले के बाद आज share markets पूरी दुनिया के हिले हुए हैं चाहे वो अमेरिका का share market हो चाहे जपान का हो पूरी दुनिया के share markets आज गिरने शुरू हो गए तो ये अगर Middle East में war होता है और ये कोई बड़ा war का रूप ले लेता है और हाथ अगर हालात हाथ से बाहर चले जाते हैं तो फिर इसके बाद मामला कहां जाके थमेगा कोई नहीं बता सकते हैं और अब ये तो बिल्कुल साफ तोर से लग रहा है कि यहां से लड़ाई अब बड़ी ही होने वाली है पीछे की तरफ तो कोई अपने कदम करने को तयार नहीं है ये लड़ाई कहा तक जाएगी क्योंकि अगर पूरे Middle East की बात की जाए इस वक्चे क्रूड ओयल का सबसे बड़ा उत्पादक है और अगर वहां से इस तरह की लड़ाई छिड़ती है खाड़ी देशों में इस तरह की लड़ाई या टेंशन का माहौल रहता है तो पूरी दुनिया पर इस पर असर पड़ेगा और पूरी दुनिया पर इस पर क्या असर पड़ेगा ये नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे फिलाल हमारे साथ बने रहे है